नमस्कार दोस्तों, मैं आशुतोष आपका स्वागत करता हूं अपने चैनल दोसाकारा Vedic astrology में। जो धन योग के जो कॉम्बिनेशंस की चर्चा हम कर रहे हैं उसी सीरीज में आज हम बात करने वाले हैं कि आपके कुंडली में फिफ्थ हाउस से, जो मैंने अभी नंबर यहाँ पे मार्क किया बेसिकली वो हाउस है, तो फिफ्थ हाउस से किस तरीके से कॉम्बिनेशंस बनते हैं जो आपको अचानक से बहुत सारा धन देने के लिए उपयुक्त होता है, या फिर ऐसा कौन सा समय होगा जब आप उसको एक्टिवेट करेंगे। देखिए बेसिकली मैं तो महादशा को मानता हूँ, अगर किसी प्लैनेट की महादशा या अंतर्दशा चल रही है तो वो उस समय एक्टिव होता है। जब प्लैनेट एक्टिव होगा तो रिजल्ट देगा, जहाँ वो बैठेगा, जहाँ वो देखेगा, जिसके साथ होगा, तो ये सारे कुछ कॉम्बिनेशन निकल के आते हैं। तो फिफ्थ हाउस से हम आज ये देखने वाले हैं कि कौन कौन से योग हैं जो धन के कॉम्बिनेशन फिफ्थ हाउस से रिलेटेड बनते हैं। और जाहिर सी बात है कि जब फिफ्थ हाउस से कॉम्बिनेशंस बनेंगे तो जो प्लैनेट इन्वॉल्व होंगे उस कॉम्बिनेशन में, उनकी जब भी महादशा या अंतर्दशा आएगी तब जाके वो एक्टिवेट होगा। तो सबसे पहले पहले कॉम्बिनेशन की तरफ हम बढ़ते हैं। वो ये कहता है कि rahu केतु जो है वो क्वाड्रेंट में हो, है ना, लेकिन कैसे हो कि लॉर्ड ऑफ फिफ्थ हाउस से उनका कहीं ना कहीं संबंध बन रहा हो, है ना, एसोसिएशन फिफ्थ हाउस से हो। तो मान लीजिए कि rahu केतु यहाँ पे rahu जाके बैठ जाए फोर्थ हाउस में, है ना, फोर्थ हाउस में अगर rahu है तो ऑब्वियसली केतु जो है बिल्कुल 180 डिग्री पे यहाँ आके बैठेंगे, है ना। तो ये स्थिति हो गई। अब फिफ्थ हाउस के लॉर्ड से उनका कहीं ना कहीं एसोसिएशन होना चाहिए। तो ये कैसे होगा? फिफ्थ हाउस का लॉर्ड अगर यहीं जाके बैठ जाए, फिफ्थ हाउस का लॉर्ड यहाँ पे कौन है? सूर्य है। तो यहाँ पे सूर्य जो है बैठ के, या तो सूर्य जो है केतु के साथ बैठ जाए, तो दोनों ही स्थिति में जो है आपको जब भी सूर्य की महादशा चलेगी, rahu की अंतर्दशा चलेगी, तो आपको कहीं ना कहीं सूर्य जो है इस स्थिति में आपको वेल्दी बनाएगा। अब आपके मन में ये आ रहा होगा कि rahu और सूर्य तो साथ में अच्छे नहीं होते, क्योंकि देखिए कहीं ना कहीं ग्रहण योग बनता है। तो आज जो हम बात कर रहे हैं सिर्फ धन योग की बात कर रहे हैं, तो धन के मामले में हो सकता है आपको सफलता वो दे, बाकी चीज़ों में जो rahu और सर अगर सूर्य साथ में आए तो कुछ ना कुछ दिक्कतें होती हैं, जैसे पिता के लिए स्थिति ठीक नहीं होती है, तो वो सब चीज़ें तो आपके जीवन में होंगी। पर धन के लिए जो कि फिफ्थ का लॉर्ड जो है वो rahu के साथ है, और rahu अचानक से धन देने वाला एक प्लानट है, तो जब भी rahu की महादशा चलेगी और सूर्य की अंतर्दशा होगी, या सूर्य की महादशा चलेगी rahu की अंतर्दशा होगी, तो कहीं ना कहीं धन की स्थिति में तो आपको फायदा जरूर होगा। अब हम चलते हैं अपने दूसरे कॉम्बिनेशन पे। तो दूसरा कॉम्बिनेशन कहता है कि मरकरी यानी बुध जो है वो अपने ही घर में बैठे हो फिफ्थ हाउस में, और चंद्रमा और मंग, Mangal और brihaspati जो है वो एलेवेंथ हाउस में है। तो अब यहाँ पे अगर आपको ये देखना हो कि brihaspati सॉरी बुध है वो अपने घर में कैसे होंगे, तो छः नंबर की राशि होनी चाहिए, है ना। छः नंबर की अगर यहाँ पे राशि होगी फिफ्थ हाउस में, छः नंबर की अगर राशि यहाँ होगी तो ये कौन, यहाँ कौन सी नंबर की राशि होगी? पाँच। यहाँ कौन सी राशि होगी? चार। यहाँ कौन सी राशि होगी? तीन। यहाँ कौन सी राशि होगी? दो। यानी कि सिंपल सी बात है कि वृषभ लगन में ये चीज़ होगा, है ना। अभी से सात नंबर की राशि यहाँ होगी, आठ नंबर की यहाँ राशि होगी, नौ यहाँ राशि होगी, दस यहाँ होगी, ग्यारह, बारह और एक। यानी कि ये वृषभ लगन की कुंडली में खास करके फिफ्थ लॉर्ड कौन होने चाहिए? आपके बुध होने चाहिए। तो बुध ये कब होंगे फिफ्थ हाउस के लॉर्ड? जब यहाँ पे छः नंबर हो या तीन नंबर हो। तो छः नंबर के हिसाब से हमने यहाँ डाला है क्योंकि वर्गो यानी कन्या राशि है, और मरकरी जो है इसके लॉर्ड है क्योंकि ये वर्गो साइन है, है ना। अब यहीं पे जाके budh बैठ जाए, एम ई, है ना, budh यहीं जाके बैठ गए। और आपका चंद्रमा, Mangal और brihaspati ये जो है एलेवेंथ हाउस में हो, चंद्रमा, Mangal और brihaspati आपके एलेवेंथ हाउस में होने चाहिए, यानी कि आपका एलेवेंथ हाउस ये है। तो यहाँ पे कौन कौन से प्लैनेट होंगे, जुपिटर, brihaspati हो गए, यानी कि मून और साथ में Mangal. अगर ये तीनों प्लैनेट अगर एलेवेंथ हाउस में बैठे हैं और सिक्स्थ हाउस के लॉर्ड budh बन के अपने ही घर में बैठे हों, तो कहीं ना कहीं आपकी इन्हीं प्लैनेटों की महादशा अंतर्दशा में ये योग आपका एक्टिवेट होगा, बहुत सारा धन आपको मिलने की संभावना होगी। अब हम चलते हैं अपने अगले योग पे। वो ये कहता है कि brihaspati जो है Fifth House में बैठे हो अपने ही घर में, है ना, और मरकरी एलेवेंथ हाउस में जाके बैठे हैं। अब जुपिटर Fifth House में अपने घर में कौन कब होंगे, तो ये दो स्थितियां हो सकती है, जब यहाँ पे आपका बारह नंबर हो, ये यहाँ पे नौ नंबर हो, है ना। तो चलिए बारह नंबर हम लेके चलते हैं कि सबसे पहले मान लीजिए अगर यहाँ बारह नंबर होगा, है ना, मीन राशि होगी पाँच में, तो यहाँ पे आपका ग्यारह नंबर होगा, ये आपका दस हो जाएगा, ये आपका नौ और ये आपका आठ यहाँ पे, है ना। तो कहना मतलब कि वृश्चिक लगन की कुंडली बनेगी तो आठ नौ दस ग्यारह बारह, यहाँ पे फिर ये एक, फिर ये दो, ये तीन नंबर की राशि, ये चार, यहाँ पे पाँच होगा आपका, यहाँ पे छः होगा आपका, हाउस तो बारह ही, यहाँ पे सात होगा तो आठ, यानी कि समझिए लगन जो वृश्चिक लगन की कुंडली होगी तो brihaspati जो है पंचम के लॉर्ड हो जाएंगे और यहीं पे जाके बैठेंगे, है ना। और budh जो है आपका एलेवेंथ हाउस में होगा, तो budh एलेवेंथ हाउस में अपने ही घर में होगा, छह नंबर की राशि है यहाँ पे, और मरकरी यहाँ पे होगा, यानी कि दोनों, यानी एलेवेंथ हाउस के लॉर्ड अपने घर में है, Fifth House के लॉर्ड अपने घर में है, लेकिन यहाँ पे Fifth House के लॉर्ड brihaspati होने चाहिए और एलेवेंथ हाउस के लॉर्ड कन्या राशि के यानी कि budh होने चाहिए, और दोनों अपने ही घर में हो तो ये भी यही योग बनता है। हमारा अगला कॉम्बिनेशन हमारा अगला कॉम्बिनेशन ये कहता है कि जो Shani है वो Fifth House में प्लेस्ड हो अपने ही साइन में और सूर्य और चंद्रमा एलेवेंथ हाउस में हो। तो Shani अगेन अगर अपने Fifth House, ये आपका Fifth House है, है ना, ये आपका Fifth House है यहाँ पे, तो Shani अपने ही घर में कब होंगे, जब यहाँ पे या तो इलेवन नंबर का साइन हो या तो टेन नंबर का साइन हो। तो चलिए हम कुंभ राशि मान लेते हैं, यहाँ पे इलेवन ग्यारह नंबर है तो कुंभ राशि है, है ना, ये बारह नंबर हो जाएगा, फिर ये एक नंबर हो जाएगा राशि यहाँ पे, ये दो नंबर, ये तीन नंबर की राशि, ये चार नंबर की, ये पाँच नंबर की राशि, है ना, ये छः, ये सात नंबर की राशि, ये आठ नंबर की राशि, ये नौ नंबर की राशि, ये दस नंबर की राशि, यानी कि ये तुला लगन की बात हो रही है। तुला लगन में होगा तो क्या होगा, यहाँ पे Shani अपने ही घर में बैठ जाए, है ना, ग्यारह नंबर पे, और चंद्रमा और सूर्य जो है एलेवेंथ हाउस में हो। तो सूर्य का तो चूंकि अपना ही घर है, लियो साइन है यहाँ पे, सूर्य प्लस चंद्रमा ये बैठ जाए तो फिफ्थ हाउस के लॉर्ड के जब भी महादशा चलेगी, यानी Shani की महादशा चली हो और सूर्य सूर्य की अंतर्दशा हो या कहीं सूर्य की महादशा हो, Shani, यानी यानी कहने का मतलब है कि लॉर्ड ऑफ फिफ्थ हाउस का इन्वॉल्वमेंट होना चाहिए। और इन दोनों प्लैनेट का मैं स्पेशली इसलिए कह रहा हूँ कि इनसे ही कॉम्बिनेशन बन रहा है, तो इन दोनों के लॉर्ड जब साथ में आएंगे महादशा या अंतर्दशा में तो आपको ये योग एक्टिवेट हो जाएगा, उस समय आप इसको इसका फ़ायदा उठा सकते हैं। अब जो हमारा नेक्स्ट कॉम्बिनेशन है वो ये कहता है कि सूर्य जो है फिफ्थ हाउस के लॉर्ड हो और फिफ्थ हाउस में ही हो और Shani, चंद्रमा और brihaspati एलेवेंथ हाउस में हो। तो देखिए सूर्य को फिफ्थ हाउस में होने के लिए क्या होगा, यहाँ पे पाँच नंबर की ही साइन चाहिए। तो अब देखिए हाउस तो मैंने ऑलरेडी डाल ही रखा है, अगर यहाँ पे एक नंबर साइन भी अगर आपकी कुंडली में एक नंबर है तो मेष लगन की कुंडली में ये चीज़ संभव है। तो यानी कि दो नंबर यहाँ होगा, तीसरी राशि यहाँ होगी, चौथी राशि यहाँ होगी यानी कर्क, पांचवी राशि यहाँ होगी जो आपकी लियो साइन है जिसके लॉर्ड जो है वो खुद सूर्य बनते हैं। अब सूर्य जो है मान लीजिए यहीं बैठ जाए एस यू सन, और एलेवेंथ हाउस में आपके Shani चंद्रमा, Shani और चंद्रमा हो और brihaspati हो। अब इसमें जरूरी नहीं कि तीनों ही प्लानेट हो, कॉम्बिनेशन आपका दो तरीके से यहाँ पे बन सकता है। वो कहने का मतलब है कि मान लीजिए Shani यहाँ है, है ना, और साथ में जो है आपके या तो मून हो या जुपिटर हो, तो यानी कि एस ए प्लस एम हो, एम ओ यानी मून, या तो एस ए प्लस जुपिटर हो, तो ये कॉम्बिनेशन बनता है। अगर ये तीनों ही बैठ, दोनों Shani के साथ अगर चंद्रमा और brihaspati दोनों बैठे तो और भी अच्छा है। वैसे इस योग को कंप्लीट होने के लिए आपका Shani के साथ या तो चंद्रमा हो या Shani के साथ आपका जुपिटर हो, तो भी ये योग कहीं ना कहीं जाके बनता है। तो ये थे कुछ कॉम्बिनेशंस जो फिफ्थ हाउस से रिलेटेड मैंने बताए हैं, यानी कि फिफ्थ हाउस का लॉर्ड अगर इन्हीं किसी प्लानेट के साथ इन्वॉल्व हो महादशा या अंतर्दशा के पीरियड में एक्टिव हो रहा हो, इवन ट्रांजिट में भी एक्टिव हो रहा हो, तो आप मान के चलिए कि कुछ सिचुएशन ऐसे बन सकते हैं। हाँ, आपको ये देखना जरूर होगा कि प्लानेट जो है अस्त ना हो, डिग्री वाइज कमजोर ना हो, और कॉम्बिनेशन में जो प्लैनेट्स हैं उनके साथ ही वो कहीं ना कहीं संबंध बना रहे हो ट्रांजिट में भी अगर या महादशा में जब चल रहे हो तो आपको उस समय ये चीज़ एक्टिवेट होता है। तो अगर आपका वो कुंडली का अगर नेचुरल बेनिफिक प्लानेट है, लगन के हिसाब से देखिए सूर्य जैसे यहाँ पे है, तो आप सूर्य का मानिक पहन सकते हैं उस समय उनको पावर देने के लिए। नहीं तो कलर एलिमेंट आप मैच कीजिए, लाल कलर के कपड़े रुमाल अपने पॉकेट में रखिए। तो जो भी फिफ्थ हाउस के लॉर्ड जो भी कॉम्बिनेशन में जब आएंगे फिफ्थ हाउस के लॉर्ड, तो आप उनकी अच्छी स्थिति को देखते हुए उनको आप हमेशा पावर दीजिए, चाहे तो स्टोन्स पहन के या, या कलर एलिमेंट को मैच करके या प्रार्थना करके पूजा करके, तो कहीं ना कहीं उस समय वो योग एक्टिवेट वो आपके लिए जरूर करेंगे। तो ये था फिफ्थ हाउस से रिलेटेड बनने वाले धन योग। अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।